कि आपका इस नई सेशन में आपका इस नए सेशन में आपको पुला था पॉस्ट दो सेशन एक दम आराम आराम वाले होंगे अपने विल जस्ट है वन वन आर लेक्टर्स ठीक है लास्ट सेशन तो शायद फिर भी वन आर से थोड़ा जादा था आज भी अप्रॉक्सिमेटली वन वन एन हाफ आर मैक्सिमम तक मैं लूँगा वन आर इस ना बट कल से अपन स्टार्ट करेंगे एक नया चैप्टर और वहां से अपन प्रॉपर मोमेंटम गेंड कर लेंगे ठ वह मैं मैंच में खेलने के पहले जो भी पर्फ़र्व मर् है मैं измен मैं आर्स् axe परफॉर्म करना लोग का टार्म काईब सीक रहा आ रहैं जैसे अपने लास्ट सेशन में सीखा और सु हैसार्शन वस यहां पर लोगन ने समझत की कोशिश की कि अपना टोटल पोर्शन कैसे डिवाइड़ेड है सो डिस्क्रिप्टिव एंसी क्यूज में डिवाइड़ेड है सेविंटी माक्स थर्टी माक्स एंड फॉर्ड वोल वर्ल अगेन आम तेलिंग यू गाईज फॉर्ड वोल वर्ल्ड दा चलो में को एक इन जनरल बताओ कितना याद है तुमारे को एएफम में टोटल कितने चैप्टर्ज है अगर मैं तुमारा टेस्ट लूट तो कमान गाईज एएफम में टोटल कितने चैप्टर्ज है क्या बता सकते हैं 15 वेरी गुड दुनिया के लिए 15 chapters है बट आपके और मेरे लिए उस chapter को अपन लोग ने कितने parts में डिवाइड कर दिया है बोलो बोलो चल चल yes for the world they have 15 chapters हमारे लिए हमने इसको 4 phases में divide कर दिया है phase 1, phase 2 phase 3, phase 4 30 marks, 30 marks, 30 marks 30 marks, right तो मेरे लिए जैसे ही एक phase complete होगा मैं बोलूगा आब बाई 30 marks in my pocket 60 marks, 90 marks 120 marks, how it is divided तो पहले phase में आते हैं 3 chapter क्या आप लोगो chapter के नाम याद होगे तो अब phase wise कर रहे है तो chapter के नाम भी थोड़े अपने को याद होते जारे mutual funds, portfolio management, valuation of security phase हो गया, phase 2 में आगया forex, international financial management derivatives, international rate risk management, IR, RM rather, then we have mergers and acquisitions, business valuations advanced capital budgeting in phase 3 and phase 4 financial corporate policy risk management, security analysis, startup finance and secretization falls in phase 4 so I hope ये चारो phases अपने को in terms of chapters clear हो गए होंगे so that there is no issue at all ठीक है, public क्या बोलते हो, done है ठीक है, इसके बाद में तुम्हारे को बताया था कि अपन content में क्या coverage करने वाल है boss, इसके अलाव आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है अब देख रहे हो ना, मतलब ये 100% coverage होने वाला है ठीक है, इधर तक 100% coverage होने वाला है एक चीज भी छोडने नहीं वाला हूं है ठीक है, and then we will also keep on conducting test जितना आप लोग टेस्स लिखोगे उतना आपको समझ में आएगा how you are going to perform and finally, यहाँ पर मैंने आपको बताया optimized के through अपन क्या-क्या cover करने वाले हैं so it will have past paper trends, study mentor, preview, concept theory examples, practical questions, MCQs, everything and finally, अपना प्रमास्तर and that is your magic book, the summary book for the exam time revision with revision videos alright guys, so यह सारी चीज़े आप लोग को मिलने वाली जैसा आप लोग ने देखा होगा, आप लोग को एक Google Drive का link मिलेगा वहाँ पर यह जो भी written notes है, वो आपके upload हो जाएंगे उधर ही आपको एक Excel मिलेगा जहाँ पर schedule दिया है, chapter, concept, question, duration वो चीज़ भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी, so that's how the whole system works, ठीक है, अब अपने को आज session को और आगे बढ़ाना है, तो चलो, और मैंने आप लोग को बोला था, usually अपनों के एक आदत रखेंगे, we will try at max possible to revise whatever has been taught in the earlier sessions, तो पहले के sessions में जो भी पढ़ा है, मैं आपको उसको revise कर वाऊंगा, और फिर ही अपन आगे बढ़ेंगे, क्या बोलता है public, सही है ना idea, done, so अभी मैंने आप लोग को एक idea दे दिया है, कि अपने लास्ट session में क्याद किया था, और अब कहानी को और आगे बढ़ाने वाले हैं, जैसा आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने लिखा है, AFM basics, connecting markets to finance, connecting markets to finance, आप लोग को एक दो example देना चाहता हूं, कि कैसे चीजे connected होती है, क्या तुम लोग ने कभी economic tie, times पढ़ा है, नरे सर, यह क्या बोल दिया आपने, क्या तुम लोगों पता economic times क्या होता है, या उसके अलावी और भी जो newspapers आते हैं, जैसे mint करके एक आता है newspaper, business standard करके newspaper आता है, economic times तो है ही obviously, कितने सारे newspapers आते हैं, सार हमारे को तो यह सब पढ़ने का time नहीं मिल पाता है, सार हम बड़े लोगे, आम आर्टिकल्शिप कर रहे है, बट अगर आप लोग पढ़ोगे ना, then in that case, every third या fourth day पे, आपको economic times में, एक या दो चीज़ related information मिले गा ही मिलेगा, दुनिया का कोई भी economic times हो, कहने का मतलब क्या है बता है क्या, दुनिया का कोई भी finance related paper हो, markets related paper होगा ना, तो that paper will always always speak, that paper will always always speak of few things and one of them, ladies and gentlemen, is called as interest and the other is called as inflation, क्या आप लोग ने इन दोनो वर्ड के बारे में सुना है, क्या तुम लोग ने रेपो रेट, रिवर्स रेपो रेट ऐसा कुछ सुना है, मैं आपको सब बताऊंगा, inflation वर्ड तो सुना ही होगा, यह सब बहुत important role play करता है, किसी भी economy के financial market में, जी हां, आज मैं आपको बताऊंगा, दो ऐसी economies, जिसने interest and inflation को properly manage नहीं किया, and उनके repercussions क्या थे, what was the repercussions, मतलब उसका impact क्या था, उनकी economy के उपर, and कैसे, यही दो चीज़े, interest and inflation play such an important role, in shaping, developing of an economy, ठीक है, अपन बहुत hero बन के, सीधा चालू तो कर देता है, चलो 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 सर, chapter चालू करते है, mutual fund चालू करते है, portfolio management यह वो, बट अपने को अगर, financial markets के basics के बारे में ही नहीं पता होगा, market, stock market जो तुम लोगने इतना सुना है, वो क्यों उपर जा रहा है, क्यों वो नीचे जा रहा है, क्यों वो red है, green है, अगर वो ही चीज़े नहीं पता होगी, then in that case, how are we going to become a successful chartered accountant, or a successful financial analyst, कैसे अपन इस subject को, एक justice दे पाएंगे, not possible at all, and that is where, my practical experience, comes into the picture, and यह, अब मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, that how are we going to approach each and everything, आज का जो session है, वो आपका दिमाग open कर देगा, in terms of how the market works, और आज के बाद अगर आपको trading करना हुआ, जो सब को चाहिए, as a budding article clerk, as a budding chartered accountant, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे broadly, macro economics, play करता है एक role, financial markets में, जी हाँ, आईए, समझने की कोशिश करते हैं, आगे, आप लोग को ये हमेशा जिन्दगी भर काम आएगा, मतलब by default, जब मैं portfolio management, valuation of security, और ये सब चीज़े करवा रहा हूँ ना, तब तो use आना ही आना है, इसके अलावा भी ये आपको बहुत use आने वाला है, in your practical life, तो क्या आप ऐसी सब चीज़े सीखने के लिए तयार है पब्लिक, चल, तो फिर let the game begin, अब मैं सबसे पहले example ले रहा हूँ, देखो आज का मेरा जो पूरा focus है ना, that is on this, connecting markets to finance, and markets are heavily heavily dependent on two things, याद रखना ये बात, दिमाख में गाट बांद लो, कि ये दो चीज़े सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है, जब भी भी आप economic times पढ़ो या कहीं पे भी जाओ, you will always find, कभी आप CNBC ओपन करना आया, ये सब चीज़े तो भी आप लोगे लिए बहुत ज़्यादा extreme level किया, पर जब आप सुनना चुनोगे ना, you will find that कोई भी economist या कोई भी है ना, he is always discussing these two things, एक interest rates, and दूसरा inflation, the most two important aspects, for any, any, any financial economy, जी हाँ, very important, और आज दो ये दो aspects का impact समझाने के लिए, पुरा economy बे, मैं आप लोग को लेके चलूँगा, दो countries के पास, जिसने इन दो चीज़ों को properly manage नहीं किया था, and they had a very tough time, एक, जिस country का नाम है, यपान, and दूसरा, जिस country का नाम है, जिमबाववे, जी हाँ, जपैन, interest rates को manage करने की वज़े से, जिमबाववे, inflation को न manage करने की वज़े से, बहुत बुरी हालत में फज गया था, आओ, मैं आपको बताता हूँ, अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, interest rate वाले impact के उपर से, ये interest rate क्या होते हैं, मैं आपको बता दू, for just a basic understanding, कि अगर आपको लोन चाहिए, या अगर आपको आपका पैसा deposit करना है, then in that case, कैना इससे, आपको bank में जाना पड़ता है, अरे बोलो हाया ना, तो bank, अगर समझो आपको लोन चाहिए, या आपको deposit करना है, तो bank जो rate of interest आपको दे रही है, क्या वो बैंक जो दे रही है, आपको rate of interest, क्या वो अपने मन मर्जी से कुछ भी दे देती है, कुछ भी कुछ भी क्या, या फिर कुछ thought process के साथ, वो दिया जाता है, क्याना इससे RBI से interconnection के साथ, वो दिया जाता है, क्याना इससे जो finance minister है, या फिर for that example, जो RBI के governor है, उनके directions के हिसाब से दिया जाता है, obviously finance minister, RBI, governor, यह सब जो panel होता है, economist के monetary policy, जो बनाते हैं ना, वो monetary policy के panel के हिसाब से decide किया जाता है, that what is going to be the prevailing interest rates, in the market, जी या, ऐसा नहीं के बस चलो, आज ऐसे ही, किसी ने 7% दे दिया, कोई 3% दे रहा है, कोई 1% दे रहा है, no, हाँ, उसमें 0.5% का उपर नीचे हो सकता है, थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है, because वो जो bank है, वो खुद अपना एक interest का cost bear कर ले, it can be a different thing, but इतना बड़ा variation नहीं होगा, कि कोई bank 2% दे रहा है, कोई bank 5%, कोई bank दे रहा है 7%, नहीं, इतना variation नहीं होगा, why? Because एक general, एक जो general benchmark है, जो एक general basis है, वो तो आपको RBI, finance sector से ही determine होगा, जी हाँ, so that is where the monetary policy of the government, plays a very important role in determining the interest rates, क्या rate of interest पे आपको loan मिल रहा है, आज की तारीक में आपके parents को बुचना, शायद उनका home loan होगा, तो वो home loan, जो है, उन्होंने 7% पे भी home loan का interest pay किया होगा, आज 9% पे भी pay कर रहे होंगे, तो क्यों fluctuation हो रहा है वो? Because of interest rate fluctuation, जो monetary policy के basis पे decide होता है, कुछ समझ में आ रहा है, थोड़ा high level की बाते कर रहा हूँ मैं, monetary policy, interest rate, बोलो, बोलो, टल, टल, गाइस, येस, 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 तो, monetary rates, reverse rate, reverse rate, normal interest rate, reverse rate, ये वो सम से determine होता है, आपका interest rates, ठीक है, ठीक है, अब आओ, मैं आप लोगों के साथ, discuss करने वाला हूँ, एक ऐसी economy, जहाँ पे, we are going to go in depth, of how interest rate plays such a important role, अच्छा, जपैन, नाम तो सुना होगा, सेन्योरीटा, क्या आप लोग ने जपैन का नाम सुदा है, चलो, जपैन किस चीज़ के लिए famous है, दो, तीन चीज़ जिसके लिए Japan famous है, जो आपको बता है, come on guys, come on, come on, give your answer, yes, few things which you feel that, yes, Japan is famous for, very good, चलो, मैं बलता हूँ आपको, दो चीज़ के लिए Japan बहुत ज़्यादा famous है, एक unfortunate incident, और एक fortunate incident, one of them is Hiroshima Nagasaki, ठीक है, वर्ल्ड वार हुआ था, ठीक है, वर्ल्ड वार टू के टाइम पे, atomic bomb was put on Hiroshima Nagasaki, and the second positive thing, जिसके लिए Japan famous है, is very nicely said by Meghana Rinki, and that is technology, and that is, yes, you guys have heard that right, technology, can I say innovation, आजकल तो यह Facebook और Instagram पे, Japan लोग देखते हैं, open करते हैं, तो देखते हैं यार, कितना कितना क्या-क्या innovation आता है, वहाँ पे तो, जो जपान का वो लोगा reels होता है, उस पे देशो मच, और देशो, so much of technology, so much of innovation, ठीक है, जो इंडिया में, bullet train, 2025 तक भी एक distant dream है, वो bullet train, Japan has already introduced, in 1960s, would you believe it, क्या आप इश्वास कर सकते हैं, 1960s में जीया, they are almost 60 years, in those terms, ahead of us, bullet train का तो अपने लिए तो एक ख्वाब है, उन्हाने उसको हकीकत बनाया था, in the year 1960, and they did it, ठीक है, जबकि 1940s में तो उनके यहां पे, Hiroshima नागा सकी, और bombing और यह सब हुआ था, but, उन्हाने बोला कि, boss, यह सब चीजों को पीछे रखो, हम यह सब चीजों के उपर, रोने वाले हैं नहीं जादा, जो हो गया, जो सो हो गया, Hiroshima नागा सकी के ओपर, bombing किया था, तो मैंने ही बोलूँगा, कि फूरी तरह से ही, Japan की, I mean, America की गलती है, बट हा, इतना बड़ा nuclear bomb, that was too much, to on those people, जिनका कोई गलती है भी नहीं, but, anyways, so, we'll not get into that history, and politics now, but, Japan का, अगर मैं positive देखता हूँ, तो आज की तारीक में, दुनिया का कहीं भी, technology का बात हो, दुनिया में कहीं भी, innovation का बात हो, तो Japan, stands tall, and Japan is the one, which always take lead in it, ठीक है, क्या, अब आप मुझे बता सकते है, कि GDP wise, Japan, world के ranking में, कहा पे आता है, world का सबसे highest GDP किसका है, चलो, यह सब चीज़े थोड़ी-थोड़ी, knowledge आप लोगो होना चाहिए, सार, हम तो आर्टिकलशिप के अलावा, हमको audit tax के अलावा, कुछ आता ही नहीं है, नहीं, अब नहीं चलेगा, मेरे session में आयो, तो आप लोगो को पूरे world market का knowledge में दिलवा के ही चोड़ूँगा, आप मिज़े बताओ कि world में जपैन का standing कहां पे है, in terms of technology, in terms of GDP, sorry, in terms of GDP, बोलो, बोलो, टेल, टेल, any idea, well, जपैन stands third, चीक है, जपैन is third, in terms of GDP, जपैन, is third, Q in terms of GDP, फर्स्ट को नहीं पता है क्या, फर्स्ट is uncle Sam, अमरिका, सेकेंड is China, and फोर्ड is, yes, जपैन, अब, fun fact सुनना, जो मैं तुमारे को दे रहा हूँ, fun fact सुनना, जो मैं तुमारे को दे रहा हूँ, ध्यान से, ठीके, the fun fact is, Japan, third largest GDP, known for innovation, ठीके, known for innovation, अब एफ्याई, इस गांट्री, गाजीड़ीप, इन दे यार, 1996, विच एफ्याई इन दे यार, प्रोक्सिमेटली, एफ्याई एफ्याई अप्रॉच्श्वाइट्री, अप्रॉच्वाइटिप, अब, क्या कोई guess कर सकता है कितना है चलो मैं आप लोग को एक इसका GDP दे देता हूँ 1996 में Japan का GDP was approximately 4.5 dollar trillion 4.5 trillion dollars was Japan's GDP in the year 1996 क्या आप guess कर सकते है Japan का GDP in the year 2021 any guesses guys come on ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सोचो सोचो Approx मुझे भी Approx numbers ही चाहिए मुझे भी कोई exact नहीं चाहिए well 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 it is still so यहाँ पर मैं तोड़ा सा इसको increase कर देता हूँ ज़्यादा था so well it was approximately 4.9 trillion dollars in 1996 and 2021 में भी it is 4.9 trillion dollars जी हाँ now ideally अगर आप यह gap देखोगे तो it is 25 years का gap आप मुझे बताओ 25 years में क्या इस economy को बहुत ज़ादा बढ़ नहीं जाना चाहिए था हाँ बढ़ जाना चाहिए था ना बट आज अगर आप देखोगे तो यह economy अब मैं आप लोग को वही चीज बताने जा ला हूँ और आगे कितना काम आएगा आपको यह देखना so improper financial policies they could not manage the interest rates properly तो ऐसा क्या हुआ था चलो आओ मैं आप लोग को बताता हूं ठीक है क्या improper financial policies उन लोग को उन लोग ने की थी improper financial policies ठीक है आईए देखते हैं मैं आपको बता था लेट 1980s में जपान crude oil import करता था ठीक है जपान crude oil import करता था अब हुआ क्या आचानक से के dollar का जो rate है increased dollar का rate increased तो dollar one dollar से equal to five yen या rupees समझते हो rupees five से बढ़कर one dollar equal to rupees fifteen हो गया यह अपने को समझ में आता है अब मेरे को बताओ अगर एक dollar पहले मैं ना देखो इंडिया भी है ना crude oil dollar में import करता है अब से for example एक dollar का पाच रुपया था अब अचानक से एक dollar का 15 रुपया हो गया तो मेरे लिए cost बढ़ गया या मेरे लिए cost कम हो गया आप मुझे बताओ मेरे लिए मैं इंपोर्ट कर रहा हूं dollar को इंपोर्ट कर रहा हूं मैं crude oil को इंपोर्ट कर रहा हूं dollar में payment कर रहा हूं पाच रुपय की था एक dollar आज वही एक dollar का 15 रुपया देना पड़ रहा है मेरे लिए cost बढ़ गया यह कम हो गया बोलो आप बताओ हावी can I say the cost has increased यही अभी अगर मैं आप लोग को वह लोग के terms में बता देता हूं यूआन के terms है कि पहले क्या था एक dollar था पाच यूआन अब एक dollar हो गया पंदरा यूआन तो कैना इसे cost of production increased बराबरे इसकी वज़े से inflation हो गया inflation समझते हो increase in cost of production in simple terms बोलू तो इसकी वज़े से cost of production बहुत बढ़ गया पूरे के पूरे जपान में पूरे के पूरे जपान में बहुत जादा cost of increased production हो गया are we understanding guys अरे बोलो बोलो tell tell yes चलो अब हुआ क्या ध्यान से समझना अब से for example मैं एक industry हूँ ठीक है मैं manufacturing industry हूँ in Japan I am a manufacturing industry in Japan ठीक है हर manufacturing industry को है न oil की जरुवत पड़ती है ठीक है तो oil की जरुवत पड़ती है ठीक है just take example अब today जब मैं यह oil ले रहा हूँ तो यह same hundred dollar का oil मेरको कितने का पढ़ रहा है क्याना इसे यूवान 1500 तो मेरा तो cost of production बढ़ गया अब इससे जो मैं product बनाने वाला हूँ पहले मेरा जो product बनता था पहले मेरा जो product बनता था जब मेरा dollar यूवान 500 था तब मेरा product बनता था यूवान से 10,000 में आज because of increased cost of import oil production and all of that मेरा यह बनता है यूवान 15,000 में अब यह understanding अब इस cost of production increase होने की वज़े से ठीक है जापान is a major exporter ठीक है जापान अपने products को क्या करता है एक्सपोर्ट करता है तो उसकी वज़े से उसका export price भी increase हो गया देखो क्या हुआ मेरा cost of production पहले था say you earn 10,000 ठीक है अब वो increase होके हो गया you earn 15,000 तो अगर मेरा cost of production increase हो गया है कैना इसे अब मैं export करूंगा तो वो भी cost बढ़ जाएगा पहले जब मैं export करता था ना पहले जब मैं export करता था तो इस पे मैं 20% increase करके you earn 12,000 में export कर देता था you earn 12,000 में export कर देता था अब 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 मैं अगर 20% margin रखता हूँ तो मैं कितने में export करूंगा तुम लोग सोच समझके बताओ मुझे तुम लोग मुझे सोच समझके बताओ अब मैं कितने में export करूंगा everybody everybody think and tell बोलो बोलो चल चल absolutely करें 20% आप लोग ने भी बढ़ा दिया 15,000 के उपर तो आज मैं 18,000 यूवान में export करूंगा अब यह cost of production में बहुत pricing cost है अब हुआ क्या यह crude oil की increase होने के वज़े से बाकी काफी सारे cost बढ़ गए ठीक है अब अब जो मेरे business वाले लोग थे they wanted to use the you can say loan उनको loan चाहिए रहता है कोई भी business entity होने दो उनको regular basis पहना loan चाहिए होता है क्योंकि loan लेंगे वो लोग तो ही अपना उनका working capital चलते रहेगा और उनका business आगे चलते रहेगा अब यहां पर क्या हुआ अब यहां पर क्या हुआ इनका cost इतना बढ़ गया इनका cost इतना बढ़ गया इसकी वज़े से इनका export का price भी बढ़ गया तो जो लोग export या जपान से import करते थे उनको लगा यार जापान तो बहुत महेंगा हो गया जैसे अमेरिका अमेरिका जापान से बहुत कुछ products from Japan बट अब जापान तो महेंगा हो रहा है तो अब अमेरिका क्या करेगा अमेरिका दूसरे avenues ढूनना चालू कर दिया बट जापान ने बहुत अरे भाई ऐसा मत कर अमेरिका मैं तेरे को सस्ते में देता हूँ और अब उस सस्ते में देने की वज़े से जापान ने एक financial policy introduce किया किसके लिए पता है जापान ने जापान के monetary या जापान बैंक ने एक monetary policy introduce किया और बोला कि अगर अगर जापान को ये inflation को beat करना था देखो crude oil और dollar और ये सब के price बढ़ने की वज़े से inflation बढ़ गया था बराबर है inflation बढ़ने की वज़े से inflation बढ़ने की वज़े से cost of production बढ़ गया था इसको counter करने के लिए जापान के monetary policy ने क्या किया interest अगर आपको as a business loan चाहिए और interest आपका इक cost है तो interest उन्होंने rates reduce कर दिया और interest reduce करने की वज़े से जापान की government को लगा जापान की bank को लगा के cost of production भी reduce हो जाएगा अगर cost of production reduce हो जाता है then in that case can I say they will be able to export at a lower cost मतब उनका जो total export का price है वो low हो जाएगा ठीक है वो intention से कि export अपना manageable हो जाए सस्ता हो जाए export अपना cheap हो जाए उन्होंने interest rates को reduce कर दिया समझ में आया इधर तक क्योंकि आपने जब loan लिया है तो आप loan के लिए interest pay कर रहे हो जब आप interest pay कर रहे हो वो आपका एक cost है अब हो क्या रहा है आपके बाकी सब cost भी बहुत सारे बढ़ गए crude oil का cost cost of production बाकी सब cost बढ़ गए और उस पर से interest का भी इतना सारा cost तो जापान की bank ने बोला जापान की government ने बोला चल ठीक है यह जो crude oil और यह सब का cost बढ़ रहे हो ठीक है अब उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते but at least अपनी monetary policy को change करके interest rates तो हमारे हाथ में क्यों ना interest rate को जो rate पे हम लोग loan देते हैं वो interest rate को हम लोग कम कर दे अगर वो interest rate को हम लोग ने कम कर दिया then in that case तुमारा जो interest cost है वो कम हो जाएगा तो overall कहीं ना कहीं cost of production कम हो जाएगा तो at least तुम लोग export एक सही price पे बेच पाओगे क्या इतना scenario आप लोग को समझ में आया क्यों Japan government ने interest rate कम किया क्यों क्यों क्योंकि यह बढ़ती भी महेंगाई को cost of production को offset करना था और यह offset करने के लिए उनको लगा कि कहीं ना कहीं यह मेरको reduce करने की जरुरत है कहीं ना कहीं यह मेरको reduce करने की जरुरत है अब यह understanding गाईज बोलो बोलो चल चल अधर तक समझ में आया गाईज तो मैं आगे वड़ता हो क्लियर है इधर तक तो अब जापान की गवर्नमेंट आप ऐसा सोचो आप जापान की गवर्नमेंट हो आप जापान की बैंक को मॉनिटरी पॉलिसी आपके हाथ में तो आप क्या करोगे आप मुझे बताओ क्या करोगे जो जापान की बैंक ने किया क्या करोगे आप भी क्य लोग लोइज कुछ करो तो कि चारो करो कि बाहर की मैं क्या कर सकता हूं तो आप बोलो यह interest rate कम कर दो हम लोग जो आपको लोन लिया है उसके उपर जो interest दे रहे वो इतना सारा interest दे रहे तो वो तो कुछ करो कुछ करो उसका कम करने की कोशिश करो तो उसके लिए आप भी अगर bank of Japan हो monetary policy आपके हाथ में तो आप क्या करोगे बोलो चलो फड़ा फड़ जवाब दो येस जपान bank ने भी कुछ ऐसा ही किया sir at least जो अपने हाथ में है जो interest rates है आज की तारिक में इतने सारे businesses है वो हमारे को वो हमारे को क्या दे रहे है correct वो हमारे को interest दे रहे है bank पे loan लियावा है तो loan लियावा है तो loan का interest rates which was 5% is now reduced by the bank of Japan by the bank of Japan उन्होंने reduce कर दिया इसको to 1% बदायो बहुत बहुत बदायो क्या आप अगर सोचो आप businessmen हो ठीक है आपके cost of production बढ़ते जा रहे आप जिसको export करते थे अमेरिका वो बोल रहे तेरा तो cost बहुत बढ़ गया है मेरे को तेरे पास से नहीं चाहिए मेरे को तेरे पास से नहीं चाहिए तेरा तो cost बहुत बढ़ गया है अगर ऐसा आपको अमेरिका वाले बोलने लगे तो कहने से आपको चाहिए कि आपका cost कम हो जाए, cost कम होने के लिए आपने bank को बुला, loan का rate of interest कम कर दो, तो bank नहीं, monetary policy को change करके, loan का rate of interest 5% से 1% कर दिया, जी, हाँ, अब आप मुझे बताओ, as a businessman, are you happy or not, are you happy or not, you are happy, इधर तक अपने को समझ में आगया, क्या पूरा situation चल रहा था, आप visualize कर पारे हो, and यह actually हुआ था भई, अब हुआ क्या, ध्यान से सुनना, यह जो जापान के लोग है ना, यह भी बड़े तिगडम बाज है, तिगडम बाज मतलब वो लोग भी अपने जैसे, जुगाड करना जानते है, वो भी लो इंट्रेस्ट रेट्स, जो लो इंट्रेस्ट रेट्स में मिल रहा था, जो लो इंट्रेस्ट रेट्स में मिल रहा था, वो चीज़ को वो लोग ने अड़क्ट करना चालो कर दिया, मतलब, रो इंट्रेस्ट रेट्स फाइफ परसेंट था, अब वन परसेंट हो गया, ये शाने लोग ने क्या किया ध्यान से सुनना क्या सुपर स्टोरी है। इन्होंने because interest rate इतना low गया है इन्होंने loan लेना चालू किया और यह loan लेगे देखो अभी market में loan पहले 5 टके पे मिलता था अब 1 टके पे मिल रहा है क्या हर एक आदमी अब loan लेना चाहेगा बोलो हाँ या ना everybody you have to answer guys क्या आप भी पहले आपको loan मिलता था 5% पे अब आपको loan मि चाहेंगे या नहीं लेना चाहेंगे बोलो बोलो चल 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 101% एक टके पे लोन मिल रहा है यार क्या खोटा क्या बुरा 101% I will want to take loan and जापान के लोगों ने भी loan लेना चालू किया at 1% वह loan लेके वह loan का इतना कम interest rate बैंक ने क्यों कम इतना interest rate किया आप लोग मुझे बता बै बोलो बोलो चल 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 बैंक ने इंट्रेस्ट रेट वन 5% से 1% क्यों किया सोच समझ के बताओ चलो everybody guys देखो keep on communicating जितना communicate करते रहोगे उतना चीज़ें इंट्रेस्टिंग होती रहेगी अधर्वाइस तो सोजाओगे बैटे बैटे चलो बैंक जैपान ने इंट्रेस्ट क्यों कम किया हाँ inflation की वज़े से ठीक है तो किसको benefit देना चाहता था ये bank of japan यह loan का interest rate कम करके जपान का bank किसको interest rate देना किसको benefit देना चाहता था किसको benefit देना चाहता था यह बैंक आफ जपैन सोचा मज के बताओ चलो everybody answer try to answer यह लोन का जो interest rate कम किया है absolutely correct manufacturing industry के लिए business sector के लिए किया यह सब किसके लिए किया है manufacturing industry के लिए business के लिए बट आपको पता है Japanese लोगों ने क्या करना चालू कर दिया यह जो लोन है 1% पर उठाया और इसको use करना चालू कर दिया invest करना चालू कर दिया real estate में हाँ अब ध्यान से सुनना क्या हुआ ठीक है अब बहुत सारे लोग लोन लेने लगे और इन्वेस्ट करने लगे real estate में अगर आप लोगों को पता होगा तो real estate में भी invest करना है तो आदमी को लोन की ज़रोर तो पढ़ती ही है ठीक है वह करोडों का इन्वाल होता है पैसा उसमें तो उन्होंने इन्वेस्ट करना चालू किया real estate में इसकी वज़े से क्या हुआ real estate का sector बढ़ गया इधर demand बढ़ गया demand increased in real estate बराबर की नहीं अगर कोई भी चीज़ का demand बढ़ता है तो उसका भाव बढ़ेगा या कम होगा demand increased in real estate market of Tokyo Tokyo आप लोगो सबको बताई होगा जपान का capital so real estate market में demand बढ़ गया ठीके क्यों क्योंकि सब लोग करीदने लगे सब लोग और एक टके पे लोन मिल रहा है चल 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 करीद ले चल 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 घर करीद ले घर करीद ले एकदम आलू के जैसे बिकने लगा so Tokyo आप विश्वास नहीं करोगे भाईयों और मैंनों Tokyo का real estate market था रुपीज 100 पर स्क्वेर फीट एक एक एक्जामपल दे रहा हूं मैं public ने loan लिया loan लेके invest करते गए करते गए invest करते गए real estate में land में invest करते गए building में invest करते गए देखते ही देखते रियल एस्टेट प्राइजेज ओफ जपान इंक्रीज टोक्यो का एक्जामपल लिया है बाकी पूरा रियल एस्टेट प्राइज आगया तो भाव बढ़ेगा या कम होगा क्या लगता है वाव बढ़ते जाएगा ना कोई भी चीज का डिमांड आता है तो वह तो अपना बढ़ा ही देता है यार पब्लीक है आया ना अरे बोलो बोलो चल-छल सर्शी यह सा यह सार अन द्य伏 वॉथ तोक्यो प्राइजीज एस वैल उसका रियल एस्टेट प्राइज इस है उसका रियल एस्टेट प्राइज बढ़ने लगा अब यह आपको एक overall economy का सिनारियो बता दिया अब उसमें से मैं एक बंदे का यहाँ पर example लेता हूँ एक बंदे का example लेता हूँ जो जपैन में ही रहता है जिसका नाम है संकल्प कामोशी जिसका नाम है संकल्प कामोशी यह बंदा भी उधर ही रहता है का पे रहता है जपान में ही रहता है अब ध्यान से इस बंदे की स्टोरी सुनना इसने मैं तुम लोग को रुपीज के टर्म्स में बता रहा हूँ तो अपने को वह easy understanding रहेगा संकल्प कामोशी नाम कैसा है अच्छा है इसके चलो अब हुआ क्या पता है क्या मैंने 10 लाख रुपे का लोन लिया if 1% 1% पे इंटरेश् dramas मिलरा था मिरको ऊपर सो एक मैने 10 लाग रुपे का लोन लिया और यह 10 लाग रुपे का लोन लेके रियल estate में invest कर दिया चुप्चा real estate का मैंने property ले लिया साकी काम हो जो भी नाम रखना है रखा है क्या परक पड़ता है नाम में क्या रख है चलो मैंने 10 लाग का real estate में investment कर दिया ध्यान से सुनना है story को तिक है अब जैसे ही मैं real estate में invest कर रहा हूँ अब demand और बढ़ते जा रहा है जैसा आप लोग देख रहे हो याप पर demand बढ़ते जा रहा है demand बढ़ते जा रहे तो real estate price बढ़ते जा रहे यह जो 10 लाख की चीज थी यह हो गई 20 लाख रुपे की जी हाँ अब ध्यान से सुनना लिया वैसा तो वैसे ही लोगों ने क्या किया यहाँ पे घर लिया 10 लाख का 1% rate of interest देखे अब इस घर का value हो गया 20 लाख इस 20 लाख के value के ऊपर मैंने और loan लिया 1% पे और मैंने और real estate में investment कर दिया मैंने और real estate में investment कर दिया अब लोग समझ ले हो अब हुआ क्या इसका value और बढ़ गया और 20 लाख से और 20 लाख से 40 लाख हो गया ठीक है इसका value और बढ़ गया और बढ़ने की वज़े से मैंने और loan ले लिया ठीक है और मैंने क्या ले लिया loan ले एंड ये मैंने लोन वापस से कम रेट के उपर ले लिया अब हुआ क्या Government of Japan को ये चीज रियलाईज होना चालू हो गई कि ये संकल्प कामोशी जैसे बहुत सारे लोग है जो क्या कर रहे हैं पता है क्या जो लोन ले रहे है पट वो लोन लेके हम लोग Bank of Japan बोल रहा है Government of Japan बोल रहा है हम लोग ने तुम लोग के लिए rate of interest कम किया इसके लिए कि तुम लोग business sector में industry में invest कर सको बाट तुम लोग ने business में और industry में invest ना करके real estate में invest किया वो ही real estate के property को inflate होते जा रहा है उसी के basis पे और loan ले रहे हो और real estate में डाल रहे हो और उसका property का value inflate हो रहे है और loan रहे हो और उस loan को कहीं न कहीं तुम लोग real estate में डाल रहे हो तो आप मेरे को बताओ जापान का government इस चीज से खुश होगा या ना खुश होगा bank of Japan will be happy or not and अब bank of Japan ये चीज जैसे उसको पता चलती है over a period of time क्या करेगा bank of Japan ये आप लोग को मेरे को सोच समझ के बताना है comments पता फड़ा फड़ा I am waiting for your comment सोच समझ के ये होते गया संकल्प कामोशी 10 लाग का लोन 10 लाग का उसने property लिया value 20 लाग का हो गया क्योंकि real estate का prices बढ़ गया उसका value 40 लाग का हो गया उसने और उस value के basis पे mortgage रखे और loan ले लिया और real estate में invest कर दिया और real estate का prices बढ़ गया bank of Japan ये पूरा हिरा फेरी देख रहा है आप लोग को बताने अगर आप bank of Japan हो आप सबसे पहला काम क्या करोगे आप अगर वहां के governor हो आप वहां के economic policy monetary policy के head हो आप सबसे पहला काम क्या करोगे रिंकी शर्मा ने जवाब दिया है किरन very good everybody is answering great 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 मैं individual नाम लेना avoid करूंगा because then there will be a lot of names हाँ absolutely correct सब लोग ने सही जवाब दिया है and यही किया Japan के bank ने भी उन्होंने interest rates जो 1% था उसको increase करके बोला हम वापस से bank rate 5% पे लेकर आ रहे है and अब क्या हुआ उसके वाद पता है आपको immediately पूरा का पूरा real estate market पूरा का पूरा से 40 लाग की हो गई थी आज वो crash होके 40 लाग से crash होके 20 लाग 20 लाग से crash होके 10 लाग in fact 10 लाग की चीज़ भी अब 5 लाग के उपर आ गई because there was now default public ने तो 1% के हिसाब से सोचा था public अब default करने लगा in interest rate उसके पास 5% देने का था ही नहीं कभी हिम्मत अब जो मैंने inflated rate के हिसाब से इतना सारा real estate लिया उस real estate का भी value डाउन बहुत सारे लोग default करने लग गए in जपैन and इस एक चोटी सी monetary interest rate की गलती के वज़े से जपैन को इतना बड़ा भुकतान करना पड़ा कि आज भी आज भी उसका जो GDP है जो आज से 25 साल पहले था almost उतना ही है this basically is called as stagnation and यह stagnation क्यों हुआ पता है आपको क्योंकि उन्होंने अपना interest rates properly manage नहीं किया उन्होंने अपना interest rates properly manage नहीं किया तो क्या अगर आप अब government of Japan है तो क्या आप सोच समझ के interest rate को manage करेंगे the answer is yes because उसका impact आप देख रहे हो कितना जादा आता है कितना जादा उसका impact आता है ए समझे गड़ू है everybody बोलो बोलो चल चल समझे अब real estate market crash हो गया लोगों के पास ऐसा हालत था कि अब क्या करें अब bank ने यह सब चीज़ को mortgage लिया था गिर भी रखा था बट उन्होंने तो लोन यह सोच के दिया था कि इसके value 20 lakh है 40 lakh है अब इसका अच्छानक से value 5 lakh हो गया जो बैंक भी कई ना कई एकदम problem में आ गया जो investors थे वो भी problem में आ गया इवन दो Japanese इतना अच्छा products बना रहा है इतना innovation कर रहा है बट यह एक monetary policy की वज़े से real estate market crashed banks of Japan so many banks of Japan crashed and it was a mayhem इतना बड़ा issue कि 40 साल तक approximately 30-35 years तक Japan को इसका you can say repercussions impact जेलना पड़ा and that is where interest rates play such an important role in any economy सारी दुनिया को पता है जपान के साथ क्या हुआ था कि आज Japan world की सबसे बड़ी economy बन सकती थी अगर यह एक गलती वो time पे उन्होंने नहीं कियो थी या तो interest rate को थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाना था कम करना था उन्होंने क्या किया चलो चलो benefit देते है सिद्धा 5% से reduce करके 1% कर दिया पुष्पा कभी नहीं इसके लिए अगर आप लोग आज की तारिक में economic times कभी खोलोगे ना मेरे कहने के बाद और तुम लोग economic times open करके read करोगे ना तो interest rates या तो 0.25% से बढ़ते हैं या maximum 0.5% से बढ़ते हैं क्योंकि government को पता है कि otherwise क्या हो सकता है क्या समझ में आया आप लोग को ये story समझ में आई पूरा पूरा connect कर पा है देखा आप लोग ने कैसे interest rates से जैपैन और finance कितना connected था कितना connected था अभी clear everybody इसको कहते हैं Japanese asset bubble इसको प्यार से कहते हैं Japanese asset bubble so interest rates के impact еб ख्या हुआ येस रिसलते हम जैपनिश कितने अवह त्या इपनिट असेट bubble wow what a concept समझाए यह मज़ा है यह concept में तो मैं ऐसे और भी stories और concepts और ऐसे कर तेको मेरा style एक दम क्लियर है मैं अपहले एक example देता हूं example से मैं concept को derive करता हूं और फिर जो अपना formula derivation होता है और फिर practical questions अपने लोग solve कर पाते हैं because अपन लोग ने story के form में example के form में कोई चीज पढ़ी होती है we never forget that है ना एंड वही मैं चाहता हूं कि आपको भी भूलो ना और आपको इंट्रेस्ट आई इस चीज में और आप लोग भी इसका research करोगे आपको भी मजा है क्या आप लोग को भी यह तरीका सही लगा इफ everybody says yes this is how I will continue आप लोग को और भी ऐसी बहुत सारी चीज़े मैं financial बता सकता हूँ मजा आ जाएगा बता रहो चलो पॉब्लिक का बहुत बड़ा positive response आया है चलो तो क्या मैं आप लोग को अब story number two के उपर लेके चलू जहां पर आपने को बता चलेगा कैसे inflation की वज़े से एक और country financially had a big impact और फिर मैं आप लोग को इंडिया के stock market को interest और inflation से connect करके बताऊंगा and that will be the high point of our session today क्या बलता है पॉब्लिक तैया हो आप लोग यस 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 गाइस वाओ आये चलते हैं आज की दूसरी स्टोरी के उपर the Japanese inflation bubble sorry the Zimbabwean inflation bubble आईए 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 आई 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 समझने की कोशिश करते हैं कैसे Zimbabwee ने क्या impact लिया है यस अब मैं तुम लोग को कुछ question बूच हूंगा देखते हैं तुम्हारा general knowledge कितना अच्छा है मुझे एक बात बताओ मुझे एक बात बताओ आपको क्या लगता है आज की तारीक में Zimbabwee you can say is like a underdeveloped country के जैसे गिंते है अपन लोग उसको इन दे यर 1985 एनी गैसे एनी गैसे जिंबाभवे कैसा था let me tell you guys it was even better than America yes जो आज की तारीक में वर्ल्ड का सबसे डेवलाप्ड कानमी है उससे अच्छा था अमरीका येस you heard that right so one Zimbabweean dollar was greater was greater than one US dollar थीक है बट हुआ क्या तिर अच्छानक सर क्या होगा 1985 के बाद वहाँ पे थोड़े issues हो गए कैसे issues environment related issues हो गए environment related issues जैसे famine पता है आप लोग को famine और यह सब हो गया इसकी वज़े से there was a huge food shortage वो लोग का जो पूरा farms है वो भी सब खराब हो गया and it was a health disaster पूरे के पूरे जिंबाबवे में there was a health disaster ठीक है तो famine आ गया food shortage आ गया and there was big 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 widespread health disaster in जिंबाबवे अब इसकी वज़े से यहाँ पे यह लोग बहुत issue में आ गये थे and यहाँ पे जिंबाबवे ने call किया USA को to ask for loan to ask for funding and यहाँ से कहानी शुरू होती है जिंबाबवे के downfall की आईए नहीं USA कुछ नहीं कि आप tension मतलो बट जिंबाबवे की policies में गड़बड हो गई अब सुनों क्या हुआ जिंबाबवे ने call किया USA को और बोला चल भाई loan दे USA ने बोला ठीक है done USA ने loan दे दिया जिंबाबवे को USA ने loan दे दिया जिंबाबवे को अब आपको loan दो तरह से loan को repay करना होता है एक तो आपको उसका interest repay करना होता है और दूसरा उसका आपको principal repay करना होता है एक तो उसका आपको interest repay करना होता है और दूसरा आपको उसका principal repay करना होता है अब ये repay करने के लिए जिंबावे ने क्या बेवकुपी की आपको बता है Zimbabwe started printing unlimited notes started printing unlimited notes क्यों? क्योंकि उसको repay करना है interest किसका? America का क्योंकि उसको principal repay करना है किसका? America का तो it started printing unlimited notes अब जब आप कोई भी चीज unlimited करते हो न तो जब आप unlimited notes print कर रहे हो अब बोलोगे हमको loan repay करना है बट वो unlimited loan आप limited जो पैसा print कर रहे हो वो general market जो general public है उसके पास भी आएगा अब जैसे जैसे मेरे पास पैसा आते जाएगा ना मैं उसको पागल जैसे उडाते जाओंगा ठीक है? I will start spending more अब उसकी वज़े से हुआ क्या एक pen एक pen जो पहले 10 जिंबावियन डॉलर का मिलता था अब public के पास बहुत सारा पैसा है तो public पैसा उडाने के लिए ready है तो public same pen का 15 जिंबावियन डॉलर भी देने लगा उनको पता भी नहीं चला that has resulted into inflation but 10 से 15 हुआ है तो 40-40% inflation हुआ है तो उसका impact उनको इतना नहीं लगा but over a period of time वो लोग ये print करते गए लोगों के पास पैसा आते गया जितना market में पैसा आते जाएगा उतना पैसे का value कम होते जाएगा and that is what happened with Zimbabwe कोई भी चीज याद रखना अगर easily मिल जाएना तो उसकी value नहीं रहती है इसलिए बुलते है कि CA का degree difficulty होना चाहिए CA का result or passing percentage और exam difficulty होना चाहिए तो ही तो CA का value है अगर वो easy हो जाएगा तो हरकोई CA बन जाएगा और अगर हरकोई CA बन गया तो आपको लगते है आपका value रहेगा answer चांसिच नहीं है तो इन्हों ने इतना print करना चालू किया value of Zimbabwe dollar got reduced value of Zimbabwe dollar reduced बॉस reduced तो इतना हो गया कि एक time पे आया उनका inflation 50% छोड़ो 200% छोड़ो इट वाज 1200% yes and and उन्होंने 1 billion 1 billion Zimbabwe dollar print करना चालू किया 1 billion Zimbabwe dollar print करना चालू किया और ये 1 billion Zimbabwe dollar में आता क्या आता पता है एक bread का packet एक bread का packet अरे ये तो कुछ भी नहीं है ये तो कुछ भी नहीं है एक time आया जब उन्होंने 1 trillion Zimbabwe dollar का करनसी प्रेंट किया इसमें भी आया क्या पता है एक bread का packet finally उन्होंने अपना currency ही discontinue कर दिया finally Zimbabwe dollar discontinue क्या करें भाई वैल्यू ही नहीं रहा एक trillion dollar का भी कोई वैल्यू नहीं एक billion एक trillion dollar का भी कोई वैल्यू नहीं है उन्होंने discontinue करके US dollar का अपना base बना लिया सोचो क्या हुआ पता है आपको अब सुनो unlimited printing of currency इसकी वज़े से क्या हुआ inflation a flat tune inflation unlimited inflation इसका impact क्या हुआ local या domestic currency ही आपको साला eventually discontinue करना पड़ा local currency ही आपको eventually discontinue करना पड़ा and it was the worst time for Zimbabwe it was the worst time for Zimbabwe और फिर वो ही development के साथ-साथ under development होते गया and आप देख रहे कैसे ये एक गलती की वज़े से Zimbabwe was trust समझ रहे आप लोग impact of these two things on finance are we understanding guys yes or no बोलो बोलो चल चल yes guys वाउ कैसा लगा आपको ये दो stories और कैसा लगा आपको ये learnings मजा रहे connection देख रहे हो आप लोग now this is where interest rates and inflation become so important और मैं जा आपको लगा था ना economic times पढ़ना चालो गरो अब जब आप पढ़ोगे और ये चीज़े देखोगे अब आप connect कर पाऊगे and you will realize that how important these things were अगर मैं अगर एक टुक में एक शौट में इसको summarize करना चाहूँ अगर मैं इसको एक शौट में summarize करना चाहूँ तो आज आपन ने सीखा दो major impacts कोई भी कोई भी economist को world के सबसे बड़े financial analyst को आप पूछो दो सबसे important चीज़े कौन सी होती है and वो आपको जवाब देगा कोई भी monetary policy कोई भी economy कोई भी country को चलाने के लिए सबसे important दो चीज़े होती है एक inflation and दूसरा interest rates and उन दोनों के बारे में आपन लोग ने देखा कैसे Japan ने उसको improperly manage किया जिसकी वज़े से वहाँ पे आ गया stagnation ठीक है जिसको बोलते हैं asset bubble and कैसे interest rate की वज़े से Zimbabwe में Zimbabwe में आ गया hyper inflation आ गया hyper inflation and उसकी वज़े से विचारों को अपना currency ही discontinue करना पड़ गया anyways एई समझे गड़ी चला अब मैं आप लोग को बता रहा हूं अब मैं आप लोग को बता रहा हूं के इंडिया का connection इस चीज में कैसा कैसे बैठता है आईए let's now connect to the India आप मुझे बताओ आज की important चीज सी गए कि सीधा RBI governor का सबसे important चीज क्या है वो भी आप अभी बता पाओगे आज की तारीक में अगर आप RBI के governor है या monetary policy के एक सदस्य है तो आपके लिए सबसे important चीज क्या होगी बताओ सोच समझ के क्वान everybody है यार अधर दो important चीज क्या होगी सोच समझ के बताओ correct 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 sir it is inflation and it is interest rates and let me tell you both are interconnected यह अपन ने देखा both are interconnected जपान में जपान में inflation आया उसको manage करने के लिए interest rates use किया जापान में inflation आया इसको manage करने के लिए interest rate use किया and that is where it happens पहले inflation आता है और फिर interest rate manage करते है तो inflation क्या होता है चलो समझाओ मुझे inflation क्या होता है इससे increased cost of production कोई भी अपना एक तो दो चीज़ वैल्यू अफ आर करन्सी decreases बरबर क्या होता है देखो पहले मैं एक किलो सो रुपे में लेकर आ रहा था एक किलो और यहां पर एक कॉस्ट आफ प्रोडक्शन इंक्रीज़ ऑन अकाउंट आफ इंफ्लेशन दूसरा वैल्यू आफ मनी डिक्रीज़ वास आज मेरे पैसे का वैल्यू नहीं है पहले सो रुपे में एक किलो राइस आ था था अज बन फिफ्टी रुपीज में वह सेम एक किलो राइस आ रहा है यार एक रुपया जो जो सौ रुपया था आज की तारिक में 1950 में आज उसका वैल्यू एक रुपया भी नहीं है are we understanding this is what inflation does to an economy cost of production increases value of money decreases so अपने को अपने को can I say अगर inflation अगर बढ़ा मैं ये दो चीज़ वापस से लिख देता हूँ यहाँ पर आप लोगो connect करता हूँ don't worry समझो अगर inflation बढ़ता है सुनो अगर देखा मैं कैसे connect कर रहा हूँ को ध्यान से सुनना अगर inflation बढ़ता है then in that case उसका क्या impact आएगा अब भी अपन लोग ने देखा अगर inflation बढ़ता है तो कैने से उसका क्या impact आएगा cost of production बढ़ेगा value of money decrease होगा तो मैं inflation को बढ़ाना चाहूंगा या कम करना चाहूंगा मैं inflation को बढ़ाना चाहूंगा या कम करना चाहूंगा देखना मैं आप लोग से कैसे निकलवाता हूं जीजे concept कैसे निकलवाता हूं आप बताऊंगे inflation बढ़ रहा है उसका impact देख रहो आप cost of production बढ़ रहा है value of money बढ़ रहा है मैं inflation के साथ क्या चाहूंगा inflation को बढ़ाना चाहूंगा inflation को control करना चाहूंगा CDC बात है I will want to I will want to decrease inflation बढ़ाबर है inflation को मैं control करना चाहूंगा कैसे control करूं मैं inflation को कैसे control करूं मैं inflation को मैं आपको बताता हूं सबसे best तरीका है inflation को control करने का is decrease the liquidity in the market मार्केट में पैसा ही नहीं होगा देखो इन अगें जिम्भावे वाला example क्यों inflation बढ़ा क्योंकि लोगों के आथ में free पैसा आ गया अगर वो inflation को control करना था जिम्भावे को तो जिम्भावे को क्या करना चाहिए था कैना इसे जो unlimited printing of currency उसको stop कर देना चाहिए था कैना इसे जो लोगों के पास पैसा है उसको stop कर देना चाहिए था तो अगर आपको decrease करना है अगर आपने अगर आपने inflation को decrease करना है control करना है तो you will have to decrease the liquidity in the market और market को अगर आपको liquidity decrease करना है तो इन दाट केस क्या करोगे interest rate को आप कैसे खेलोगे क्या आप लोग सोच सकते हो क्या देखो देखो मैं बापस से आप लोगो यह connection बताता हूँ ठीक है inflation dependent होता है liquidity के उपर जितना market में liquidity होगा आपने देखा zimbabwe जितना market में free पैसा था उतना inflation बढ़ते गया इफ लिक्विडिटी मैं इदर लिख सकता हूँ आपके permission के साथ समझा दिया है इफ liquidity increases market में free का पैसा है तो inflation के उपर क्या impact आएगा inflation बढ़ेगा but if liquidity decreases तो आप मुझे बताओ inflation के उपर क्या impact आएगा inflation कम हो जाएगा inflation कम हो जाएगा जी हाँ बराबर है अब उसको liquidity को market में पैसा कम करना है तो उसके लिए क्या करता है पता है RBI governor interest rate को increase कर देता है क्योंकि अगर उसने interest rate को increase किया तो market में loan मिलना महेंगा हो जाएगा interest rate increase हो गया तो loan मिलना मुश्किल यही तो जापन में गड़बड हुआ वो लोग ने interest rate को decrease किया loan मिलना easy हो गया सब लोग loan लेते गए loan लेते गए demand बढ़ गया demand बढ़ गया inflation बढ़ गया asset bubble तो वो ना होने दूम है इसके लिए मैं क्या करूंगा I will automatically क्या करोगे अगर मुझे यह liquidity को decrease करना है मैं यह interest rates को मैं यह interest rates को क्या कर दूंगा decrease करूंगा sorry increase करूंगा क्यूं ऐसा क्यूं ऐसा क्यूंकि अगर मैंने interest rate देखो आज की तारिक में कोई भी चीज आपको चाहिए तो loan पे लोगे आप ठीक है अब अगर मार्केट में interest rate बढ़ गया है तो आप loan लेना बंद कर दोगे तो मार्केट में पैसा circulation कम हो जाएगा मार्केट में circulation of पैसा कम हुआ liquidity decrease हो गया inflation but obviously decrease होगा and that's how you maintain the balance ए समझेगे दो everybody क्या अब आप भी RBI governor बन सकते है यह सर आज के इस session के बाद इस powerful session के बाद definitely आप बन सकते है for sure मतब आप यह किसी को भी दिखाना जिसको basic समझना है ना market का finance का interest rates inflation कैसे impact करते उसको यह lecture दिखा देना यह lecture मैं video में YouTube पे डाल दूँगा किसी को भी आप आपके friends को family को you know probably even show it to your parents your mother even she will be able to connect and relate to it and उनको भी एक अलग level का interest आएका वो भी समझ पाएंगी चीजों को हर आदमी समझना चाता है यार यह basic चीज तो everyday basis पे आपके inflation connected हो आप interest rate से connected हो आप पड़ कभी अपनों उसको समझ नहीं पाए एक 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 बेस नजरिये से I hope अभी आपको समझ में आया होगा that now if you are the RBI governor अब देखना मैं क्या impact पे लेके जाता हूं आपको if you are the RBI governor if you are the RBI governor तीक है अब impact समझना then inflation अगर बड़ेगा तो आप क्या करोगे आप क्या करोगे can I say as a RBI governor I will want to inflation का impact क्या हैगा I will want to decrease the liquidity पूरा impact बताते जाओ कैना इसे मैं liquidity को decrease करना चाहूंगा liquidity को decrease करने का remote control मेरे हात में है कैसे कैसे मेरे हात में क्या remote control है correct it is interest rates it is interest rates and ये interest rates I will want to increase hey क्या ये impact आपको समझ में आ गया क्या बड़े बड़े है ना chartered accountants को भी ये चीज नहीं पता होती है chartered accountants leave aside student ये impact समझ में आया आपको everybody अगर आप लोग को ये impact समझ में है तो मैं आगे का इंपेक्ट आपको बताता हो प्रहो झापको लिए अब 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 इंट्रेस्ट्रेट्स में इंट्रेस्ट आ रहा है चलो अब मैं आपको आगे का इंपक्त दिखाता हु अब इंट्रेस्ट्रेट बढ़ गया है आप मुझे बताओ अगर इंट्रेस्ट्रेट बढ़े गा तो आप आप रियेल एस्टेट प्रॉपर्टी खरीदोगे या नहीं भी खरीद होगे सोच समझ के बताना इंट्रेस्ट रेट मार्केट में बढ़ गया है तो लोन लेना आपके लिए महेंगा हो गया या सस्ता हो गया है अब अगर आप रियल एस्टेट नहीं करीद होगे इंट्रेस्टेट बंडे की वज़े से तो उसकी वज़े से रियल एस्टेट का स्टॉक मार्केट के रियल एस्टेट के जो स्टॉक से उसका स्टॉक मार्केट पे क्या इंपक्ट होगा आप लोगी बताओ मैं नहीं बता रहा, आप लोगी बताओ, चलो, खुश, आप लोगी बताओ, उसका real estate market पे क्या impact होगा, बोलो, बोलो, चल, चल, भई, आप interest rate बढ़ रहा है, आप बोल रहे हो, सर, मैं तो real estate नहीं करी दूँगा, सर, loan बहुत महेंगा हो गया है, सर, अभी नहीं करी दूँग तो ठीके, तो आप real estate नहीं करी दोगे, तो real estate का demand market में क्या हो जाएगा, कैना इसे कम हो जाएगा, yes, impact समझो, impact समझो, real estate का demand कम, अगर real estate का demand कम, तो कैना इसे real estate का overall development कम हो जाएगा, अगर real estate का overall development कम हुआ, तो real estate के उपर dependent होती है, cement and steel industry, for example, इंडस्ट्री दॉन इंफ्रा धॉन पावर दॉन ऐसे टाइम पर कॉन से मार्केट में इनवेस्ट नहीं करना है समझ में आ गया क्यों यह सब डॉन इंट्रिस्ट रेट की वज़े से इंट्रेट की वज़े से क्योंकि interest market में महेंगा हो गया है सर तो बढ़ेगा तो क्या होगा अब आप समझ गए अब आप समझ गए येस ये ही बोलते हैं ना cat and mouse game चालू रहता है stock market में कभी उपर कभी नीचे समझे गड़ो चल अब तो सर सब market पूरा down हो जाएगा तो पूरा सब लोग पैसा विड्रॉ करके पूरा market ही टूर जाएगा नहीं अब कुछ stocks है उनको ध्यान से समझना अब मैं आपको बताता हूँ एक stock जिसका नाम है pharma stock अब मेरको बताओ interest rate बढ़ेगा ठीक है उससे आप real estate, cement, steel, infra, power यह सब कम होगा, सब connected है बट क्या आप दवाई खाना बंद कर दोगे क्या आप बीमार पढ़ना बंद हो जाएगा आपका, बोलो the answer is no, so can I say pharma stock तो वैसे के वैसे ही रहेंगे अब ध्यान से सुनना मेरा analogy मालो में वो movie देखा है तुम लोग ने धमाल दमाल में वो 4 लोग रहते है तो और उसमें वो लोग बलते है अच्छा कौन आगे आना चाहेगा तो बाकी 3 लोग पीछे आ जाते है तो आदी automatically आगे हो जाते है फिर आदी बलते है मैं हमेशा आगे कैसे आ जाता हूँ क्यूं? तु आगे नहीं आया बाकी तिन लोग पीछे आ गए अब ध्यान से सुनना फार्मा उदर का उदर ही है बट रियल एस्टेट सिमेंट स्टील इंफ्रा पावर कैना इसे यह डाउन पर आ जाएंगे तो अब मैं यह सिमेंट रियल एस्टेट इंफ्रा पावर वाली इंडस्ट्री में तो करना चालू कर रहे तो फार्मा का दिमांड बढ़ जाएगा की उसका मार्केट टेढ़े रहेगा तौकी आवीं अंदस्टेट increase हो गया है तो क्या मैं shampoo करना बंद कर दूँगा हाथ दोना बंद कर दूँगा FMCGB steady रहेगा people will start investing उसका demand बढ़ेगा उस steadiness की वज़े से उसका demand बढ़ जाएगा और वो increase हो जाएगा क्योंकि बाकी लोग down पर है वैसे ही वैसे ही और एक sector है जिसका नामे IT sector उसका demand बढ़ जाएगा क्योंकि IT sector is majorly into export and and IT sector अगर majorly export में है अब ध्यान से समझना ध्यान से समझना कि impact क्या आएगा dollar के उपर because अब अपने अपना interest rates बढ़ा दिया है कही ना कही inflation बढ़ गया था इसकी वज़े से अपने money का value कम हो गया है and इसके वज़े से dollar value will increase इसकी वज़े से dollar value will increase इसकी वज़े से dollar value will increase अगर dollar बढ़ता है तो अपन express कर रहे है self तो dollar आला है dollar का value तो बढ़ रहा है तो अपना IT company भी चड़ जाएगा बढ़ जाएगा हाँ बड़ बड़ वी एक इंपोर्ट कुरूड ओई तो जो चीज एक्सपोर्ट किया अगर वह बढ़ा तो कुरूड ओईल के उपर क्या इंपक्ट आएगा क्रूड ओयल डिक्रीज हो जाएगा क्योंकि अब मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ और डॉलर का वैल्यू बढ़ रहा है तो क्रूड ओयल का कॉस्ट डिक्रीज हो जाएगा आप देख रहे हो कितना इंपैक्ट फुल है ये एक चीज और बाकी सारा चीज के उपर कैसे एक एक का इंपैक्ट आ रहा है ये तो मैंने का लिए एक एसपेक्ट बता है इसके साथ और बहुत सारी चीज़े कंबाइन होती है तब जाके टोटालिटी पे मार्केट फंक्शन होता है अपने को ये बेसिक ही नहीं पता होता है अपन कहां पे बाकी टोटालिटी के चीज़ों को देखने जाएंगे कुश्पा कहां पे देखने जाएंगे एंड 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 जब भी इंट्रेस्ट रेट इंक्रीज होता है तो बॉन्ड के वैल्यू पे उसका क्या इंपैक्ट आता है वो अब मैं आपको बताऊंगा एंड यू विल गेट अफुल क्लारिटी येस तो भाई ऐसे सब चीज़े कनेक्टेड होती है ठीक है डॉलर डॉलर क्यों बढ़ रहा है क्योंकि देखो इंफलेशन बढ़ा है अब इंफलेशन बढ़ा है तो आपका जो रुपीज है उसका वाल्यू कम हो गया है अब आपके रुपीज का वैल्यू अगर कम हो गया है then definitely definitely say for example पहले एक डॉलर का 90 था अब एक डॉलर मैं आपके ज़ालूर्य रुपी का वैल्यू तो कम हो गया है तो अब लेक डॉलर के लिए 100, 100 आ जाता है and that is where dollar has increased and last जो मैंने आपको बताया जो bond है ना, bond, bond, bond यह bond का value यह तो अपने को पूरा एक chapter में पढ़ना है, but bond का value भी कम हो जाएगा जब interest rate बढ़ जाएगा इसका एक example दे दे तो फिलाल समझे तो ठीक, नहीं समझे तो बाद में तो समझाऊंगे, say for example say reliance है reliance ठीक है, reliance ने bond issue किया ठीक है, reliance ने bond issue किया say 2023 में for example, और यह bond issue किया उन्होंने at the rate 8% interest, bond पे आपको पता है fixed rate of interest मिलता है, अब market scenario change हो गया market में 2025 में interest interest rate increase हो गया interest rate increase हो गया to 11% अब आप मेरे को बताओ क्या हो, जैसे यह market में interest rate 11% हो गया, यह वाला जो bond है, यह वाला जो bond है, सब लोग sell करना चालू कर देंगे, और सब लोग यह वाला bond buy करना चालू कर देंगे, 11% वाला, जैसे इसको sell करना चालू कर देंगे कोई भी चीज के उपर selling pressure आता है कोई भी चीज के उपर समझो इसके उपर selling pressure आया तो उसका value down हो जाएगा जैसे उसके उपर purchasing pressure आता है लोग को चाहिए demand बढ़ता है तो उसका value बढ़ता है यहाँ पर selling pressure आएगा लोग बेचना चालू कर देंगे क्यों बेचना चालू कर देंगे कोई लोग shift हो जाएगे 11% वाले के उपर and that is where value of bond will जी हाँ decrease this is how the whole chain is connected आज के बाद जबाब पढ़ेंगे न economic times you will be able to connect to each on everything that I have just said to you hey समझे गिए everybody क्या आप लोगको समझ में आया मैंने जो भी अभी समझाया clear हुआ आप लोगको पक्का sure damn sure very nice चल अब आप अपना comfort effort करेंगे clear है guys yes कैसा लगा आज का mind blown session got it great great yes so आज यही आप लोगको basics मुझे समझाना था this is how the market functions एंड इसी का ही लिए यह मैंने session लिए मैंने बुला था आपको आज आपको और कुछ नहीं करें one and a half hour हुआ है one and a half hour का session लोगा प्रॉक्स एंड एक एक basic install कर दूंगा इंस्टिल कर दूंगा बाकी जो chapters करने वो तो कर नहीं है यार वो तो करवाने वालों आने वाले तीन मेहीं करना है अपने को यह भी चीजे जानना कितनी ज़रूरी थी अपने क्या क्या समझ में आया आज आपको क्या क्या समझ में आया हां इंट्रेस्टेट सबसे पहले सबसे बड़ा गेम कहलता है इंफ्लेशन इंफ्लेशन बढ़ेगा तो अपने को लिक्विडिटी कम करना है लिक्विडिटी कम करना है अहां बोलो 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 तो इंट्रेस्टेट बढ़ाएंगे उसका इंपैक्ट रियलेस्टेट शिम्मेंट इस्टील पावर ये सारे स्टॉक डाउन बढ़वर ऑदब़र फार्मा आई único टी फम सीजी यह सारेश्टॉक अप डॉलार अप प्रूड ओल जो भी चीज आप इंपोर्ट कर रहे हो basically crude oil आप इंपोर्ट कर रहे हो अप gold भी इंपोर्ट करते हो up और bound का value down एई सामजी किडू clear guys इधर चेए तो gold भी लिग सकते है अपन लोग कि इंपोर्ट कर रहे हो जो भी चीज इंपोर्ट करते हो चलो guys done so I hope आप लोगों को यह पूरा session समझ में आ गया होगा ठीक है आज का मेरा photo लेकर status बनेगा यह यह मेरा आज का photo लेकर status बनने वाला है जैसे कर AFM के phases बने थे okay it's time for me to say astra avista guys take care keep smiling at a great session कल से अपन स्टार्ट करेंगे अपनी journey of chapters of AFM पट यह basic जानना जरूरी था I hope everybody is clear till now with all that has happened so far thank you are you enjoying the sessions guys yes keep doing that bye bye thank you अस्ता लेस्ता